Good morning students, I am Gunjan Joshi from Navjyoti Global School Pahadpani. अब हम अपनी क्लास 7TH का चैप्टर 5 मिठाई वाला पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में क्या है, बोला है बहुत ही मीठे स्वरों के साथ वह गालियों, गलियों में घूमता हुआ कहता, बच्चों को बहान, बहलाने वाले खिलौने वाला। तो मिठाई वाला जो है, इस यह पाठ क्या है, मिठाई वाला के बारे में है। और ये इस पाठ में लेखक बोल रहे हैं कि बहुत ही मीठे स्वरों में बोलता है वो, गलियों में घूमता हुआ। कौन बोलता है, ये मिठाई वाले के बारे में बताया है कि वो क्या कहता है, बच्चों को बहलाने वाला खिलौने वाला। वो क्या बोलता है, बच्चों को बहलाने वाला खिलौना वाला, ऐसे स्वरों में बोलता है। इस अधूरे वाक्य को वह ऐसे चित्रित किंतु मादक मधुर ढंग से गाकर कहता है कि सुनने वाला एक बार अस्थिर हो उठे। तो वो इस, ये वाक्य वो अधूरा तो बोलता है, लेकिन वो इतने, इतने प्यार से, इतनी मधुर वाणी में बोलता है कि सुनने वाला भी उसको सुन के अस्थिर हो जाता है, अस्थिर हो जाता है, मतलब स्थिर नहीं रहता, मतलब उसका ध्यान उसकी ओर आकर्षित हो ही जाता है, ठीक है। उनको, उन, उसके स्नेह, उसके स्नेहाभिषिक्त कंठ से फूटा हुआ गान सुनकर निकट, निकट के मकानों में हलचल मच जाती। उसके स्नेहाभिषिक्त मतलब उसके स्नेह से, प्यार से भरे हुए कंठ में, कंठ से ये निकला हुआ जो गान है, बच्चों को बहलाने वाला, खिलौना वाला, ये सुन के जो बाहर आसपास के जो मकान होते हैं वहाँ पे हलचल मच जाती है। छोटे छोटे बच्चों को अपनी गोद में लिए युवतियों, युवतियाँ चिकों को उठाकर छज्जों पर नीचे झांकने लगती है। तो क्या करती है, गोद में, तो गोद में जो औरतें अपने बच्चों को उठाकर क्या करती है, छज्जों से अपनी बालकनी से नीचे झांकने लगती है। गलियों और उनके अंतर अंतर्व्यापी छोटे छोटे उद्यानों, उद्यानों में, गलियों में, गलियों में और उनके अंतर्व्यापी मतलब उनके अंदर के जो छोटे अंदर के अंदर में जो उनके घर के अंदर अंतर्व्यापी अन, अन, क्या है ये अंतर्व्यापी, तो ये अंधव्यापी व्या, व्यापी जो भी उद्यान है, छोटे छोटे उद्यान मतलब मैदान जो हैं, अंतर्व्यापी मतलब जो अंदर अंतरिक अंत आंतरिक रूप से जो है, मतलब अंदर में जो छोटे छोटे उद्यान है वहाँ पे खेलते और इठलाते हुए बच्चों का झुंड उसे घेर लेता है। खेलते और इठलाते मतलब इतराते हुए बच्चे क्या होते हैं, इतराते हुए उसके पास आते हैं और उसे घेर लेते हैं। तब वह खिलौने वाला वहीं बैठकर खिलौने की पेटी खोल देता है और वो खिलौने वाला फिर अपनी खिलौने की पोटी खोल पेटी खोलता है, ठीक है। बच्चे खिलौने देखकर पुलकित हो उठते हैं। पुलकित का पुलकित का अर्थ है खुश होना, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, खिलौने देखकर खुश हो जाते हैं। वे पैसे लाकर खिलौने का मोल भाव करने लगते हैं और वो पैसे लाकर खिलौने के मोल भाव करने लगते हैं। मोल भाव मतलब उनसे मोल पूछते हैं, खिलौने वाले से पूछते हैं कि इस इसका क्या, इसका, इसका दाम क्या है और इसका और इचका। तो वो अपनी तोतली भाषा में, बच्चे बोलते हैं ना तोतले में, तो वो अपनी तोतली भाषा में बोलते हैं कि इसका दाम क्या है और इसका और इसका। खिलौने वाला बच्चों को देखता और उनकी नन्ही नंगली, नन्ही नन्ही उंगलियों से पैसे लेता। खिलौने वाला क्या बच्चों को देखता और उनकी नन्ही नन्ही उंगलियों से पैसे लेता और फिर उनके इच्छा अनुसार इच्छा अनुसार मतलब उनके मनपसंद खिलौने उन्हें देता। खिलौने लेकर फिर बच्चे उछलने कूदने लगते और तब फिर खिलौने वाला उसी प्रकार गाकर कहता है, बच्चों को बहलाने वाला खिलौना वाला। ठीक है, फिर क्या बोल रहे हैं लेखक की सागर की हिलोरे की भांति उसका यह मादक गान गली भर के मकानों में इस ओर से उस ओर तक लहराता हुआ पहुँचता और खिलौने वाला आगे बढ़ जाता।
ये पढ़ देना पढ़
तो यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि सागर की हिलोर हिलोर अर्थात है लहर, ठीक है, जो सागर में लहर लहर होती है उसकी तरह उसका ये जो मादक गान, मादक मतलब उसका जो है मधुर गान है वो गली भर के मकानों में इस ओर से उस ओर लहराता हुआ पहुँचता है खिलौने खिलौने वाला और आगे बढ़ता जाता है। राय विजय बहादुर के बच्चे भी एक दिन खिलौने लेकर घर घर आए। तो राय विजय बहादुर यहाँ पे एक व्यक्ति है जिसके जिसके बच्चे खिलौने लेकर आए एक दिन खिलौने वाले से। वह दो बच्चे थे, उनका नाम था चुन्नू और मुन्नू। चुन्नू जब खिलौने ले आया तो बोला, मेला घोला कैछा चुंदल है। तो वो अपनी तोतली भाषा में, मैंने आपको बोला कि बच्चे क्या होते हैं बचपन में अपनी तोतली भाषा में बोलते हैं, तो वो बोलते हैं कि मेरा घोड़ा कैसा सुंदर है। तो मुन्नू बोला, ऑल अले ऑल देखो मेला कैसा सुंदर है। तो फिर मन्नू जो है उसका जो भाई है दूसरा, वो बोलता है कि और देखो मेरा भी कितना सुंदर है, ठीक है। दोनों अपनी हाथी घोड़े लेकर घर भर में उछलने लगते हैं। हर बच्चे, इन बच्चों की जो माँ है रोहिणी, इन बच्चों की माँ का नाम क्या है रोहिणी, वो कुछ देर तक खड़े खड़े उनका खेल निरखती है। निरखती मतलब देखना, ठीक है, निरखती का अर्थ है देखना। उनका खेल देखते रहती है और अंत में दोनों बच्चों को बुलाकर वो पूछती है, अरे वो चुन्नू मुन्नू, ये खिलौने तुमने कितने में लिए? ठीक है, तो मुन्नू बोला दो पैसे में खिलौने वाला दे गया। तो उसकी, तो मुन्नू क्या बोलता है कि दो पैसे में दे गया खिलौने वाला। तो रोहिणी सोचने लगी इतने सस्ते कैसे दे गया और कैसे दे गया, यह तो वही जाने। फिर वो सोचती कि कैसे दे गया पता नहीं, अब ये तो वही जाने, लेकिन दे तो गया ही है इतना तो निश्चय। लेकिन वो सोचती कि हाँ दे दिए तो हैं उसने, भले ही सस्ते में दिए लेकिन दिया, और इतना तो निश्चय है, मतलब इतना तो ज़रूर है, मतलब उतना वो पक्का विश्वास है उसे कि दिया तो है। निश्चय मतलब दृढ़ विश्वास, ठीक है।
गाड़ी किसी चला जरा सुंदर
ठीक है, अब क्या बोल रहे हैं, एक जरा सी बात ठहरी, रोहिणी अपने काम में लग गई। तो वो फिर उसके बाद इतना बोल के वो एक जरा सी बात ठहरी, इतना बोल के वो रुकती है और फिर वो अपने काम में लग जाती है। फिर कभी उसे इस पर विचार करने की आवश्यकता भी भला क्यों पड़ती है, और फिर वो इस बात पे, इस बारे में विचार करती भी क्यों, ठीक है। छः महीने बाद फिर बोल रहे हैं लेखक कि छः महीने बाद नगर भर में दो चार दिनों से एक मुरली वाले के आने का समाचार फैल गया। छः महीने बाद मतलब इस घटना के छः महीने बाद नगर भर में मतलब पूरे शहर में दो चार दिनों से एक मुरली वाले के आने का समाचार फैल गया कि अब क्या खिलौने वाले की जगह मुरली वाला आने लगा। लोग कहने लगे, भाई वाह, मुरली बजाने में वह एक ही उस्ताद है। तो लोग क्या कहते थे कि मुरली बजाने में तो वह उस्ताद है। मुरली बजाकर गाना सुनाकर वह मुरली बेचता है। वो क्या करता है, मुरली बजाकर और गाना सुनाकर मुरली बेचता है, सो भी दो दो पैसों में, और वो भी दो पैसे में, ठीक है। भला इससे उसे क्या मिलता होगा? तो लोग सोचते होंगे कि इतने सस्ते में बेच के उसे मिलता क्या होगा, मेहनत भी तो, मेहनत भी तो ना आती होगी। और मतलब इसको, उसको मेहनत भी ना आती होगी का अर्थ है कि वो जितनी मेहनत करता है उतनी तो वो कमाई भी उसकी आती भी नहीं होगी, क्योंकि दो दो पैसे में बेचता था, बहुत सस्ती बेचता था। एक व्यक्ति ने पूछ लिया, कैसा है वह मुरली वाला, मैंने तो उसे नहीं देखा। तो फिर एक व्यक्ति ने पूछा, जब ऐसा समाचार फैला तो पूछा कि ये मुरली वाला कैसा है? उत्तर मिला, उम्र तो उसकी अभी अधिक ना होगी, यही तीस बत्तीस का होगा, दुबला पतला गोरा युवक है, बीकानेरी रंगीन साफा बांधता है। तो लोगों ने पूछा तो उसने उसे उत्तर मिला कि उम्र तो उसकी अभी इतनी अधिक नहीं होगी, वो तीस बत्तीस का होगा, दुबला पतला है और कैसा है, गोरा है, बीकानेरी रंग का वो, बीकानेरी रंगीन साफा बांधता है, ठीक है, मतलब वो न, हाँ। तो फिर वो बोलता है वही तो नहीं जो पहले खिलौना, तो लोग बोलते हैं कि ये कहीं वो तो नहीं है जो पहले खिलौना बेचा करता है, क्या वह पहले खिलौना भी बेचा करता था? तो वो आदमी पूछता है कि क्या वो पहले खिलौने भी बेचता था? हाँ, जो आकार प्रकार तुमने बतलाया उसी प्रकार का वह भी था। तो लोग उसके, उसके शरीर के, उसके शरीर की व्याख्या सुनकर उसे पहचान लेता, बोलते कि हाँ जैसा तुम बता रहे हो वैसा तो वो ही था, तो वही होगा, पर भाई है वह एक उस्ताद। तो वो आदमी बोलता है कि तो फिर वही होगा, लेकिन वो है तो उस्ताद। प्रतिदिन इसी प्रकार उस मुरली वाले की चर्चा होती। प्रतिदिन नगर की प्रत्येक गली में उसका मादक मृदुल स्वर सुनाई पड़ता, बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। तो प्रतिदिन, प्रतिदिन मतलब हर दिन, ठीक है, प्रतिदिन मतलब रोज बोल सकते हो आप। तो रोज क्या होता है, इसी प्रकार उस मुरली वाले की चर्चा होती थी। और हर नगर में हर, हर गली में, प्रत्येक मतलब हर एक, ठीक है, प्रत्येक मतलब हर एक, तो हर एक गली में क्या होता था, उसका मादक, उसका मादक प्यारा मृदुल मीठी स्वर वाली बोली सुनाई पड़ती कि बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। जब वो खिलौने वाला था वो क्या कहता था, बच्चों को बहलाने वाला खिलौने वाला, और वो मुरली बेचता तो कहता है बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। रोहिणी ने भी मुरली वाले का यह स्वर सुना, तो रोहिणी ने भी मुरली वाले का स्वर सुना और तुरंत उसके खिलौने का स्मरण, खिलौने वाले का स्मरण हो गया और उसे उसको, उसका स्वर सुनते ही खिलौने वाले की याद आ गई। स्मरण होना मतलब याद आना, ठीक है।
उसने मन ही मन कहा, खिलौने वाला भी इसी तरह गा गा कर सुनाता था। तो कहती थी कि खिलौने वाला भी इसी तरह गा गा कर खिलौने बेचता था। रोहिणी उठकर अपने पति विजय बाबू के पास गई और उन्होंने बोला, जरा उस मुरली वाले को बुलाओ तो चुन्नू मुन्नू के लिए ले लूँ, क्या पता वह फिर इधर आए ना आए। तो वो ऐसा बोलती है अपने पति से, और वे भी तो वो बोलते कि फिर वो बोलते वे भी जान पड़ता है पार्क में खेल खेलने निकल गए हैं। वो कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है चुन्नू मुन्नू तो पार्क में खेलने चले गए। विजय बाबू एक समाचार पत्र पढ़ रहे थे। विजय बाबू क्या कर रहे थे? समाचार पत्र पढ़ते। उसी तरह उस लिए उसी तरह उसे लिए हुए वे दरवाजे पर आकर और वो अपना अखबार लेते हुए दरवाजे के पास आकर मुरली वाले से बोले, क्यों भाई, किस तरह देते हो मुरली की, कितने की मुरली देते हो? किसी की टोपी गली में गिर पड़ी तो किसी की टोपी गली में गिर पड़ी, किसी का जूता किसी का जूता पार्क में ही छूट गया और किसी की सोथनी सोथनी मतलब पाजामा ही ढीली होकर लटक गई, क्योंकि वो मुरली वाले को देखकर बहुत उत्साहित हो गए थे। इस तरह दौड़ते हाफते क्या हुए, इस तरह दौड़ते हाफते जो बच्चे हैं उनका झुंड पहुंचा मुरली वाले को देखकर। एक एक स्वर से सब बोल उठे, मतलब सब एक साथ बोल उठे, अम्बी लेंदे मुरली और अम्बी लेंदे मुरली। तो वो कहते हैं कि हम भी लेंगे मुरली, हम भी लेंगे मुरली। मुरली वाला हर्ष गदगद हो उठा। मुरली वाला क्या हुआ, खुशी से गदगद हो उठा, मतलब खुशी से पागल हो उठा और बोला, सबको देंगे भैया, लेकिन ज़रा रुको ठहरो। तो बोलते हैं सबको दूंगा मैं मुरली, लेकिन सब रुको, एक दो एक एक को देने दो, सबको ए सब एक एक करके लो, ठीक है। अभी इतनी जल्दी हम कहीं लौट थोड़े ही जाएंगे। फिर वो कहते हैं कि मैं इतनी जल्दी कहीं नहीं जा रहा, बेचने तो आया हूँ और है भी इस समय मेरे पास एक दो नहीं पूरी सत्तावन, ठीक है। तो हाँ बाबूजी, क्या पूछा था आपने, कितने में दी? दी तो वैसे तीन तीन पैसे के हिसाब से है, पर आपको दो दो पैसे में ही दे दूँगा। कहता है वैसे तो तीन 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 पैसे की है, पर मैं आपको दो पैसे में दे दूंगा। विजय बाबू भीतर बाहर दोनों रूपों से मुस्कुरा रहे थे। तो विजय बाबू क्या थे, अंदर से भी और बाहर से भी मुस्कुराने लगे। उनने मन ही मन कहने लगे, कैसा है, देता तो सभी को इसी भाव। वो कहते कि मन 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 ही मन सोचने लगे कि कैसा है, सबको तो इसी भाव में देता है, पर मुझ पर उल्टा एहसान लगा रहे, लेकिन मुझको ऐसा एहसान जता रहा है। फिर बोले, तुम लोगों की झूठ बोलने की आदत होती है, देते होगे सभी को दो दो पैसों में, पर एहसान का बोझा मेरे ही ऊपर लाद रहे हो। कह रहे कि तुम्हारी झूठ बोलने की, तो क्या कहते हैं विजय बाबू मुरली वाले से कहते हैं कि तुम लोगों की तो झूठ बोलने की आदत आदत होती है, देते तो तुम सबको दो पैसे में हो, लेकिन एहसान मुझ पे लाद रहे हो। मुरली वाला एकदम अप्रतिभ हो उठा। तो मुरली वाला क्या हुआ, अचानक से आ, वो क्या हुआ, अप्रतिभ मतलब वो अचानक से बहुत सीरियस टोन में बोला, मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ही गंभीर रूप में बोला कि बोला, आपको क्या पता बाबूजी कि इनकी असली लागत क्या है? बोलते कि आपको क्या पता बाबूजी इसकी असली लागत असली लागत अर्थात इसमें कितना खर्च हुआ है। यह तो ग्राहकों का दस्तूर होता है कि दुकानदार चाहे हानि उठाकर चीज़ क्यों ना बेचे, पर ग्राहक यही समझते हैं कि दुकानदार मुझे लूट रहा है। तो कहते हैं कि ये तो ग्राहकों का दस्तूर मतलब दस्तूर मतलब रिवाज होता है। ग्राहकों का ये रिवाज ही होता है कि दुकानदार चाहे कितनी हानि उठाकर उन्हें चीज़ बेचे, लेकिन ग्राहकों को यही लगता है कि दुकानदार मुझे लूट रहा है। आप भला काहे को विश्वास करेंगे? वो कहते हैं कि आप भी क्यों मुझ पर विश्वास करेंगे, लेकिन सच पूछिए तो बाबूजी असली दाम दो ही पैसा है। वो कहते हैं कि लेकिन असली दाम भी दो पैसा है, आप कहीं से दो पैसों से मुरली नहीं पा सकते, लेकिन हाँ मैंने एक हज़ार बनवाई थी तो मुझे इस भाव पड़ी है। विजय बाबू बोले, अच्छा मुझे ज़्यादा वक्त नहीं, जल्दी से दो दो निकाल दो, ठीक है। तो वो बोलते हैं कि दो मुरली निकाल दो, मेरे पास इतना वक्त नहीं है। दो मुरलियाँ लेकर विजय बाबू फिर मकान के भीतर गए और दो मुरलियाँ लेकर विजय बाबू क्या गए, मकान के अंदर चले गए। मुरली वाला देर तक उन बच्चों के झुंड की मुरलियाँ बेचता रहा। उसके पास कई रंग की मुरलियाँ थी। बच्चे जो रंग पसंद करते मुरली वाला उसी रंग की मुरली उन्हें देता था। यह बड़ी अच्छी मुरली है, तुम यही ले लो बाबू, राजा बाबू तुम्हारे लायक तो बस यह है। हाँ भैया तुमको वही देंगे, ये लो, तुम्हें वैसी न चाहिए, यह नारंगी रंग की अच्छी वही लो। ले आए पैसे? अच्छा ये लो, तुम्हारे लिए मैंने पहले से ही यह निकाल रखी थी, तुमको पैसे नहीं मिले, तुमने अम्मा से ठीक तरह मांगे ना होंगे। धोती पकड़कर पैरों में पैरों में लिपटकर अम्मा से वैसे मांगे जाते हैं बाबू। हाँ फिर जाओ, अब की बार मिल जाएंगे, दुअन्नी हैं। तो क्या हुआ, ये लो पैसे वापस लो, ठीक हो गया ना हिसाब, मिल गए पैसे, देखो मैंने तरकीब बताई। अच्छा अब तो किसी को नहीं लेना है, सब ले चुके, तुम्हारी माँ के पास पैसे नहीं है, अच्छा तुम भी लो, अच्छा तो अब मैं चलता हूँ। इस तरह मुरली वाले फिर आगे बढ़ गया। ये सब बोल के वो क्या हुआ, आगे बढ़ गया। अब देखिए अब क्या हुआ, आज अपने मकान में बैठी हुई रोहिणी मुरली वाले की सारी बातें सुनती रही। तो मुरली वाले की बातें सारी रोहिणी सुनती रही। फिर आज भी उसने अनुभव किया, आज भी उसने क्या हुआ, उस उसने उसे एहसास हुआ कि बच्चों के साथ इतने प्यार से बातें करने वाला फेरी वाला पहले कभी नहीं आया है, ठीक है। तो वह फिर वह सौदा भी कैसा सस्ता, और वो कह रही कि किसी को वह ऐसी माँ ने पैसे नहीं दिए तो ऐसे फ्री में दे जा रहा था। तो कहती कि और वो इतना सस्ता बेचता है, भला आदमी जान पड़ता है। कहती कि भला आदमी लगता है, समय की बात है, जो बेचारा इस तरह मारा मारा फिरता है, पेट ना कराए सो थोड़ा। तो कहती कि वो कहती कि समय की बात है, बेचारा इस तरह मारा मारा फिर रहा है, गरीब होगा, पेट जो ना कराए सो थोड़ा। वो कह रही कि खैर पेट पेट पालने के लिए इंसान को क्या क्या करना पड़ता है। इसी समय मुरली वाले का क्षीण स्वर दूसरी निकट की गली से सुनाई पड़ा, बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। तो इस उसी समय जब वो ऐसा सोच रही थी तो मुरली वाले का क्षीण मतलब कमज़ोर, क्षीण मतलब कमज़ोर स्वर क्या था, दूसरी कॉलोनी से, दूसरी पास की कॉलोनी से सुनाई पड़ा और वो बोला बच्चों को बहलाने वाला मुरली वाला। रोहिणी इसे सुनकर मनी मन कहने लगी, और स्वर कैसा मीठा है इसका। तो रोहिणी इस गीत को सुनकर कहती कि हाँ ये कितना मीठा गाता है, कितना मीठा बोलता है। बहुत दिनों तक रोहिणी को मुरली वाले का वो मीठा स्वर और उसके बच्चों के प्रति वे स्नेह सिक्त बातें याद आती रही। तो क्या है, बहुत दिनों तक रोहिणी को मुरली वाले का वह मीठा मीठा स्वर और उसके बच्चों के प्रति वे स्नेह सिक्त स्नेह सिक्त अर्थात स्नेह सिक्त अर्थात प्रेम में भीगी हुई, प्रेम से भीगी हुई, प्रेम से भरी हुई बातें समझ याद आती रही, ठीक है, प्रेम से भरी बातें याद आई। महीने के महीने आए और चले गए। वो कहते महीने से महीने बीत गए और चले गए, लेकिन फिर वो मुरली वाला कभी ना आया। धीरे धीरे उसकी स्मृति भी क्षीण हो गई और उसकी स्मृति धीरे धीरे उसकी याद भी क्या हुई, धुंधली सी हो गई। मतलब अब किसी को देखे हुए अगर हमें समय हो जाता है तो हमें, हमारे दिमाग में उसकी छवि तो रहती है पर वो धुंधली हो जाती है। तो ऐसा ही बोल रही है रोहिणी। आठ मास बाद सर्दी के दिन थे। रोहिणी स्नान करके मकान की छत पर चढ़कर आजान आजानुलंबित केस राशि सुखा रही थी। इस समय नीचे की गली में सुनाई पड़ा बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। आठ मास बाद, आठ महीने बाद सर्दी के दिन थे जब रोहिणी स्नान करके नहा के अपने मकान की छत पर चढ़कर आजानुलंबित, आजानुलंबित मतलब आजानुलंबित केश राशि का अर्थ है घुटनों तक लंबे बाल, ठीक है। आजानुलंबित केश राशि मतलब घुटनों, घुटने तक लंबे बाल, ठीक है। तो उसके बाल कितने थे, घुटने तक लंबे थे। तो वो इस समय नीचे की गली में, तब उसे अपनी से नीचे वाली गली में, अपने पहली गली में सुनाई देता कि बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला, ठीक है। तो मिठाई वाले का स्वर उसके लिए परिचित था, मिठाई वाले का स्वर उसके लिए परिचित था। परिचित मतलब वह उसे पहचानती थी। झट से रोहिणी नीचे उतर आई, झट से रोहिणी क्या हुई, नीचे आई। उस समय उसके पति मकान में नहीं थे, उसके पति उस समय घर नहीं थे। हाँ, उनकी वृद्धा दादी थी, लेकिन उसकी वृद्धा उनकी वृद्धा दादी थी। रोहिणी उनके निकट आकर बोली, दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है। तो रोहिणी क्या हुई, दादी के पास आकर बोली, दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, जरा कमरे में चलकर ठहराओ, चलो जरा कमरे में चलकर उसको रो, रोकते हैं। मैं उधर कैसे जाऊँ, कोई आता ना हो, जरा हटकर मैं भी चिक की ओट में बैठी रहूँगी। वो कहती कि मैं वहाँ कैसे जाऊँ, कोई वहाँ आता भी नहीं है, मैं यहीं पे बैठी रहूँगी। तो दादी उठकर कमरे में आकर बोली, ए मिठाई वाला इधर आना। तो बोलती है कि आ, कमरे में जाकर मिठाई वाले से कि ए मिठाई वाला इधर आ। मिठाई वाला निकट आ गया। मिठाई वाला क्या हुआ, उनके पास गया और बोला, कितनी मिठाई दूँ माँ? तो बोलता है दादी से कि कितनी मिठाई दूँ माँ, ये नए तरह की मिठाइयाँ हैं, रंग बिरंगी, कुछ खट्टी कुछ मीठी, जायकेदार, बड़ी देर तक मुंह में टिकती हैं, जल्दी नहीं घुलती, बच्चे बड़े चाव से चूसते हैं। इन गुणों के सिवा ये खांसी भी दूर करती है। कितना दूँ चपटी गोल फैलदार गोलियाँ हैं, पैसे की सोलह देता हूँ। तो वो बोलता है कि माँ कितनी मिठाई चाहिए? तो दादी माँ को वो माँ बोल के बो, माँ माँ बोलता है और कहता है कि ये नए तरह की मिठाई है, रंग बिरंगी है, कुछ खट्टी हैं कुछ मीठी हैं और जायकेदार हैं, बड़ी देर तक मुँह में टिकी रहती है, ठीक है। और इनका स्वाद क्या होता है, जल्दी मुँह से नहीं जाता और जल्दी घुलती भी हैं और बच्चे इसे बहुत मज़े लेकर चूसते हैं। इन गुणों इन गुणों के सिवा इसमें यह भी गुण है कि ये खांसी भी दूर करती है। कितनी दूँ? फिर वो बोलता है कितनी दूँ, कहते हैं, फिर वो आकार बताते हैं मिठाई का, चपटी है, गोल है, पहलदार है, गोलियाँ जो पैसों की सोलह, और कहता है कि सोलह पैसे की देता हूँ मैं। दादी बोली सोलह तो बहुत कम होती है, भला पच्ची पच्चीस तो देते। मिठाई वाला नहीं दादी, अधिक नहीं दे सकता, इतना भी देता हूँ, या अब मैं तुम्हें क्या खैर मैं अधिक ना दे सकूँगा। तो बोलता है कि सोलह तो बहुत कम होती है। दादी बोलती कि सोलह रुपये की मिठाई तो बहुत कम हुई, भला कम से कम तुम्हें पच्चीस रुपये तो लेने चाहिए। मिठाई वाला बोला नहीं दादी, मैं ज़्यादा अधिक नहीं लेता, इतनी भी देता हूँ, यह अब मैं तुम्हें क्या खैर मैं अधिक ना दे सकूँगा। कहता है कि मैं अधिक नहीं दे सकूँगा। रोहिणी दादी के पास ही थी। तो दादी फिर भी काफ़ी रास्ता दे रहा है, चार पैसे की ले लो, यह पैसे रहे। दादी बोलती फिर भी तो काफ़ी सस्ता दे रहा है, चार पैसे की ले लो, यह पैसे रहे। ले मैंने चार पैसे की ले ली और यह रहे पैसे बोलता। तो मिठाई वाला मिठाइयाँ गिनने लगा। मिठाई वाला क्या मिठाई गिनने लगे, तो चार की दे दो, अच्छा पच्चीस नहीं सही बीस ही दो। अच्छा तो दादी उससे क्या करती है, वो पच्चीस पैसे की बात नहीं करती, वो बोलती है सोलह तो बहुत कम होती है, तो कम से कम पच्चीस तो दे, वो मिठाइयों के बारे में बोलती है, ठीक है। लेकिन वो ये भी बोल रही है कि तू बहुत सस्ता देता है, ठीक है। तो कहता है अरे हाँ मैं बूढ़ी हुई मेल भाव अब मुझे ज़्यादा करना आता भी नहीं। तो कहता है पच्चीस नहीं सही बीस तो दे दे। बोलता है चार की, चार पैसे की। तो बोलता है, और फिर दादी बोलती है कि अरे हाँ मैं बूढ़ी मैं मैं बूढ़ी हूँ, मुझे मोल भाव करना भी नहीं आता है। कहते हुए दादी ने पोपले मुँह से जरा सी मुस्कुराहट फूट पड़ी। तो ये कहते हुए दादी के मुँह से हल्की सी मुस्कुराहट फूट पड़ी। पोपले मुँह से मतलब उनके अब दांत वाँत भी नहीं रहे, ठीक है। रोहिणी ने दादी से कहा, दादी इससे पूछो तुम इस शहर में और कभी आए थे या पहली बार आए हो, यहाँ के निवासी तो तुम हो नहीं। तो फिर रोहिणी बोलती है दादी से कि दादी इससे पूछो क्या ये यहाँ पहले भी आया है, क्योंकि यहाँ का निवासी तो है नहीं। दादी ने इस कथन को दोहराने की चेष्टा की थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया पहली बार नहीं और कई बार आ चुका हूँ। तो दादी ये इस कथन को दोहराने की चेष्टा, मतलब दादी ये बात बोलने ही वाली थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया कि पहली बार नहीं, मैं तो पहले भी आ चुका हूँ। रोहिणी चिक की आड़ से ही बोली। रोहिणी वहीं पे दरवाजे के पास से बोली, पहले यही मिठाई बेचते हुए आए थे और या और कोई चीज़? कहती कि पहले भी तुम मिठाई लेते थे और कोई चीज़? तो मिठाई वाला हर्ष संशय और विस्म विस्मय आदि भावों में डूबकर बोला, इससे पहले मुरली लेकर आया था और उससे पहले भी खिलौने वाला। तो कहता है कि पहले मिठाई वाला क्या तो खुशी से संशय।
खुशी से बोला, संदेह के साथ और विस्मय आदि मतलब आ, क्या बहुत ही बुद्धिमत्ता में डूब बुद्धिमत्ता से इन भावों में डूबकर बोला, इससे पहले मुरली लेकर आया था, इससे पहले मैं मुरली लेकर आया था और उससे पहले खिलौना। रोहिणी और अनुमान, रोहिणी का अनुमान क्या था, ठीक था, ठीक है। तो अब वो उससे और भी कुछ बातें पूछने के लिए अस्थिर हो उठी। तो अब वो उससे और भी बातें पूछने के लिए उत्सुक हो उठी। वो बोली कि इन व्यवसायों में भला तुम्हें क्या मिलता होगा, तुम्हें इन व्यवसाय से तुम क्या मिलता होगा। वह बोला, मिलता भला क्या है, यही खाने भर को मिल जाता है, कभी नहीं भी मिलता, पर हाँ संतोष, धीरज और कभी कभी असीम सुख ज़रूर मिलता है और यही मैं मैं चाहता भी हूँ। तो वो बोलता है कि मिलता तो भला क्या है, लेकिन हाँ खाना पेट भरने लायक मिल जाता है, कभी नहीं भी मिलता है, पर हाँ मुझे संतोष, धीरज और कभी कभी बहुत अधिक सुख मिलता है और ये ही सब मैं चाहता हूँ। सो कैसे वह भी बताओ। तो रोहिणी बोलती कि और ऐसे ये सब तुम्हें कैसे मिलता है वो भी बताओ। तो बोलता है व्यर्थ उन बातों की क्यों चर्चा करूँ, उन्हें आप जाने ही दे, उन बातों को सुनकर आपको दुखी होगा। तो कहता है अब खाली मैं इन बातों की क्या चर्चा करूँ, उनको आप जाने दो, आपको खाली सुनकर दुख होगा। जब इतना बताया तो और भी बता दो, मैं बहुत उत्सुक हूँ, तुम्हारा हर्जाना होगा, मिठाई मैं और भी ले लूँगी। वो कहते कि अब इतना बता ही दिया तो और भी बता दो, मैं बहुत उत्सुक हूँ, मतलब बेचैन हूँ, तुम्हारा हर्जा ना होगा, मैं तुम्हारा नुकसान नहीं होने दूँगी, मिठाई मैं और भी ले लूँगी। अतिशय गंभीरता के साथ मिठाई वाले ने कहा। तो अत्यंत, अतिशय मतलब अधिक, अधिक गंभीरता के साथ मिठाई वाला ने कहा कि मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित, वो कहते हैं मैं भी अपने नगर का प्रतिष्ठित मतलब मालदार आदमी था, मकान, व्यवसाय, गाड़ी घोड़ा, नौकर चाकर सब थे, स्त्री थी, छोटे छोटे दो बच्चे भी थे। मेरा वह सोने का संसार, तो कह रहा मेरा वह संसार सोने का, सोने सा अमूल्य था। बाहर संपत्ति का वैभव था और वहाँ पे मेरे पास संपत्ति भी बहुत थी। भीतर सांसारिक सुख था, अंदर सांसारिक सुख भी सब था। स्त्री सुंदरी थी, मेरी जो बीवी थी, मेरी पत्नी थी, वो बहुत सुंदर थी, वो मेरे प्राण थी। बच्चे ऐसे सुंदर थे जैसे सोने के सजीव खिलौने। और कहते हैं बच्चे इतने सुंदर थे जैसे सोने के खिलौने, बहुत मनमोहक लगते हैं, तो सोने के खिलौने जैसे सजीव, सजीव मतलब जिन, जिंदा, अब वो जीवित है ना तो उनको सजीव बोलते हैं। उनकी अटखेलियों के मारे घर में कोलाहल मचा रहता। कह रहे हैं उनकी अटखोलियों, अटखोलियों मतलब अलहड़पन, उनकी मस्ती से पूरे घर में शोर मचा रहता था, ठीक है। अटखेलियाँ मतलब मस्ती, कोलाहल मतलब शोर मचा रहता। समय की गति, विध विधाता की लीला, अब कोई नहीं है। वो कहते हैं कि समय की गति, समय के साथ और भगवान की मर्जी, भगवान की ही लीला थी कि अब उनमें से कोई नहीं। दादी प्राण निकाले ही नहीं निकले, दादी प्राण निकाले नहीं निकले, इसलिए अब अपने उन बच्चों की खोज में निकला हूँ। कह रहा है कि मेरे प्राण नहीं निकले, मैं भी मरना चाहता था लेकिन अब नहीं मरा, इसलिए मैं भी उन बच्चों की खोज में निकला हूँ, मैं भी अपने उन बच्चों की खोज में निकला हूँ। वे सब अंत में होंगे तो यहीं कहीं, कहता है होंगे तो वो भी कहीं यहीं, आखिर कहीं ना कहीं तो जन्मे ही होंगे, आखिर कहीं ना कहीं उनने दोबारा जन्म लिया होगा। उस तरह रहता घुल घुल कर मरता। कह रहा अगर वैसे ही रहता तो मैं घुट घुट कर मरता। इस तरह सुख संतोष के साथ मरूंगा तो कम से कम मैं सुख और संतोष के साथ तो मरूंगा। ऐसे इस तरह के जीवन में कभी अपने उन बच्चों की एक झलक सी मिल जाती है। कह रहा है ऐसे जीवन में कम से कम और बच्चों को देख के मुझे अपने बच्चों की याद सी आ जाती है, उनकी झलक मिल जाती है। ऐसा जान पड़ता है जैसे वे इन्हीं में उछल उछल कर हंस खेल रहे हों। कहता है ऐसा लगता है जैसे वो भी इन्हीं के साथ उछल उछल कर खेल रहे हों। पैसों की कमी थोड़े ही है, आपकी दया से पैसे तो काफ़ी हैं, जो नहीं है इस तरह उसी के पा जा, उसी को पा जाता हूँ। कह रहे कि पैसे की कमी मेरे पास नहीं है, भगवान की दया से मेरे पैसे तो काफ़ी, आपकी दया से पैसे मेरे पास काफ़ी हैं, जो नहीं है इस तरह उसी को, कह रहा जो नहीं है तो फिर मैं ऐसे ही बेच के कुछ ना कुछ पैसे पा लेता हूँ। रोहिणी ने अब मिठाई वाले की ओर देखा, उसकी आंखें आंसुओं से तर हैं। रोहिणी ने मिठाई वाले की ओर देखा और उसकी आंखों में आंसू हैं। इसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए। तो इसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए, रोहिणी से लिपट कर उसका आंचल पकड़कर बोले अम्मा मिठाई। और रोहिणी से लिपटा और उसका पल्लू पकड़कर बोले अम्मा मिठाई मुझ मुझसे लो। यह कहकर तत्काल कागज़ की दो पुड़िया मिठाई वालों से भरी मिठाइयों से भरी मिठाई वाले ने चुन्नू मुन्नू को दे दी। अब मुझसे लो, वो कहता है मिठाई वाला कि लो मैं तुम्हें देता हूँ। और उस समय ही तत्काल मतलब उसी समय उसने कागज़ की दो पुड़ियों में मिठाई भरी और चुन्नू मुन्नू को दे दी। रोहिणी ने भीतर से पैसे फेंक दिए, रोहिणी ने अंदर से उसे पैसे दे दिए। मिठाई वाले ने पेटी उठाई और कहा अब इस बार ये पैसे ना लूँगा। उसने बोला इस बार मैं पैसे नहीं लूँगा। दादी बोली अरे अरे ना अपने पैसे लिए जा भाई। तो दादी उससे बोलती ना ना भाई अपने पैसे ले ला। तब तक आगे फिर सुनाई पड़ा उसी प्रकार मादक मृदुल स्वर में बच्चों को बहलाने वाला। तभी तक जब तक वो उन्होंने ऐसा बोला तब तक उन्हें आगे से सुनाई दिया कि बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। तो ये जो पाठ था उसके लेखक थे भगवती प्रसाद वाजपेयी। अब हम प्रश्न अभ्यास देखते हैं। पहला क्या है, कहानी में कहानी से कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। मिठाई वाला अलग अलग चीज़ें क्यों बेचता था, वह महीने बाद क्यों आता था? अब यहाँ पे पूछ रहे हैं लेखक कि मिठाई वाला जो है वो क्या था, अलग अलग चीज़ें क्यों बेचता था और वो महीने बाद क्यों आता था। तो बच्चे अब इसलिए बेचता होगा क्योंकि ऐसा तो है बच्चे बहुत जल्दी एक चीज़ से उब जाते हैं, तो इसलिए मिठाई वाला अलग अलग चीज़ें बेचता होगा। बच्चों में उत्सुकता बनाए रखने के लिए वह महीनों बाद आता था। साथ ही चीज़ें ना मिलने से बच्चे रोएं ऐसा मिठाई वाला नहीं चाहता था। फिर प्रश्न दो, क्या मिठाई वाले में वे कौन से गुण थे जिनकी वजह से बच्चे तो बच्चे बड़े भी उसकी ओर खींचे चले जाते थे? मिठाई वाले में से क्या गुण थे? निम्नलिखित कुछ गुण थे। क्या थे? पहले तो मिठाई वाला मादक मधुर ढंग से गाकर अपनी चीज़ों को बेचता था। वह कम लाभ में बच्चों को खिलौने तथा मिठाई देता था। वह लोभी बिल्कुल भी नहीं था। उसके हृदय में बच्चों के लिए स्नेह था। वह कभी गुस्सा नहीं करता था। हर बार नई चीज़ लाता था। तो इस इन इन कुछ विशेषताओं की वजह से मिठाई वाला सबका चहीता था। विजय बाबू एक प्रहाक ग्राहक थे और मुरली वाला एक विक्रेता। दोनों अपने अपने पक्ष के समर्थन में क्या तर्क पेश करते हैं? एक ग्राहक के रूप में विजय बाबू अपना तर्क पेश करते हुए कहते हैं, क्या बोलते हैं कि तुम लोगों को तो झूठ बोलने की आदत है, सबको एक ही भाव के सामान बेचते हो और फिर बोलते हो कि आ, आ, मैंने आ, हमें अधिक दाम बताकर उल्टा ग्राहक पर ही एहसान का बोझ ला दे, देते हो। और एक विक्रेता के रूप में मुरली वाला अपना तर्क पेश करते हुए कहता है, आपको चीज़ों की असली लागत का अंदाज़ा नहीं होता, इसलिए दुकानदार चाहे हानि उठाकर भी ग्राहक को चीज़ें बेचे तो ग्राहक को लगता है कि वह दुकानदार जो है वो उसे लूट रहा है, उन ग्राहकों को दुकानदार पर विश्वास नहीं होता है। ठीक है? अब क्या है खिलौने वाला के आने पर बच्चों की क्या प्रतिक्रिया होती थी? खिलौने वाले के आने पर बच्चे खिलौने देखकर बहुत खुश हो जाते थे। बच्चों का झुंड खिलौने वाले के चारों तरफ़ से घेर लेता था। वह पैसे लेकर खिलौने का मोल भाव करते, करने लगते थे। खिलौने पाकर बच्चे खुशी से उछलने कूदने लगते थे। रोहिणी को मुरली वाले के स्वर में खिलौने वाले का स्मरण क्यों हो आया? तो रोहिणी को आ, क्या हुआ? मुरली वाले के मुरली वाले के स्वर में खिलौने वाले का स्मरण इसलिए हो आया क्योंकि रोहिणी को खिलौने वाले का स्वर जाना पहचाना सा लग रहा था इसलिए। ठीक है? किसकी बात सुनकर मिठाई वाला भावुक हो गया था? उसके इन व्यवसायों को अपने अप, अपनाने का क्या कारण बताया? रोहिणी की बात सुनकर मिठाई वाला भावुक हुआ। इस तरह के जीवन में अपने बच्चों की झलक मिल जाती है, वो बोलता है। उसे लगता है कि उसके बच्चे इन्हीं में कहीं, क्या होता है, उसके बच्चे और बीवी मर जाते हैं तो वो अपने बच्चे बीवी की बीवी की मौत के बाद बहुत ही दुखी हो जाता है। तो वो क्या करता है, इस तरह खिलौना वाला, मिठाई वाला, मुरली वाला बनकर बच्चों के बीच जाता है और इस तरह उसे अपने उन बच्चों में अपने बच्चों की झलक मिलती है। उसे ऐसा लगता है कि उनके बच्चे भी, उसके बच्चे भी इन्हीं में कहीं हंस रहे हैं। यदि वह ऐसा नहीं करता तो उनकी याद में वो घुट घुट कर मर जाता, क्योंकि उसके बच्चे अब ज़िंदा नहीं थे ना। तो इसी कारण वह अपने इस, उसने इस व्यवसाय को अपनाया, वरना वो बहुत प्रतिष्ठित आदमी था, ठीक है, उसके पास पैसे की कोई कमी नहीं थी। अब इस बार ये पैसा ना लूँगा, कहानी के अंत में मिठाई वाले ने ऐसा क्यों कहा? कहानी के अंत में रोहिणी द्वारा मिठाई के पैसे मिठाई वाले ने ना लेने से मना कर दिया, क्योंकि चुन्नू और मुन्नू को देखकर उसे अपने बच्चों की याद आ गई होगी। उसे लगा मानो वो अपने बच्चों को मिठाई दे रहा है। इस कहानी में रोहिणी चिक के पीछे से बात करती क्या आज भी औरतें चिक के पीछे से बात करती है? चिक अर्थात घूंघट है, ठीक है। यदि करती हैं तो आपकी राय में क्या यह सही है? तो बोलते कि आज भी कुछ औरतें क्या होती है, चिक के पीछे से बात करती हैं और लेखक पूछ रहा है आपसे कि क्या आपकी राय में ये सब कुछ सही है? तो आज भी कुछ औरतें क्या होती हैं, घूंघट करती हैं, घूंघट के पीछे से बात, जैसे कि ग्रामीण महिलाएँ और कुछ मुस्लिम परिवार की महिलाएँ ऐसा करती क्योंकि उनमें पर्दा प्रथा का प्रचलन आज भी है। आज के समाज में पर्दा प्रथा सही नहीं है। क्यों? इसका प्रचलन धीरे धीरे कम भी होता है, क्योंकि इससे महिलाओं को संकोच, महिलाओं का संकोच पता चलता है और इससे यह भी पता चलता है कि हमारी जो मानसिकता है वो अभी भी अभी भी कैसे पुरानी ही है कि महिलाओं को ऐसा नहीं करना चाहिए, वैसा नहीं करना चाहिए, महिलाओं पे बहुत रोक टोक है। तो जैसे जैसे देश प्रगति कर रहा है तो लोगों की सोच को भी प्रगति करनी चाहिए।
कहानी से आगे, मिठाई वालों के परिवार के साथ क्या हुआ होगा सोचिए और इस आधार पर एक और कहानी बनाइए। ये आपको खुद करना है। मिठाई वाले के परिवार के साथ क्या हुआ होगा ये सोच के और इस ये आधार पर आपको एक कहानी बनानी है। हाट मेले, शादी और आयोजन में कौन कौन सी चीज़ें आपको सबसे ज़्यादा आकर्षित करती है, उन्हें सजाने में किसका हाथ होता है, उनके चेहरों के बारे में लिखिए। ये भी आपको इस कहानी में मिठाई वाले दूसरों को प्यार और खुशी देकर आना धन अपना दुख कम करता था। इस मिजाज की और कहानी कविताएँ ढूंढकर पढ़िए और ढूंढिए और पढ़िए। अनुमान और कल्पना, आपकी गल गलियों में कई अजनबी फेरी वाले आते होंगे, आप उनके बारे में क्या क्या जानते हैं? अगली बार जब आपको कोई फेरी वाला आए तो उससे बातचीत करके जानने की कोशिश कीजिए। ये भी आपको स्वयं करना है। आपके माता पिता के ज़माने से लेकर अब तक के फेरी की आवाज़ों में कैसा बदलाव आया, बड़ों से पूछ कर लिखो। तो ये भी खुद ही करना। आपको क्या लगता है कि वक्त के साथ फेरी के स्वर कम हुए हैं? कारण लिखिए। हाँ, वक्त के साथ फेरी वालों के स्वर कम हुए हैं। क्यों? क्योंकि अब सब कुछ ऑनलाइन मिलने लग गया। ऑनलाइन का ज़माना है ना। अब टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ गई है वैसे वैसे हर छोटी चीज़ हमें मोबाइल में तरह तरह की ऐप्स है उसमें मिल जाता है, जैसे कि अमेज़ोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, है ना। तो यहाँ पे हमें चीज़ें मिल जाती हैं, तो कोई फेरी वालों से लेता नहीं है। हाँ, फल फ्रूट जो है वो भी वो भी वो चीज़ें लेते हैं, लेकिन बच्चों का कुछ खास इतना फेरी वाले का आना अब बहुत कम हो चुका है। ये क्यों हो चुका है? क्योंकि अब टेक्न जो तकनीकी जो है वो बढ़, तकनीक जैसे हमारा देश प्रगति कर रहा है तो तकनीक के आने से क्या है, तकनीकी के आने से मनुष्य, ये जो फेरी वाले हैं उनका व्यवसाय कहीं छुप सा गया है, ठीक है। और अब बच्चों में वैसा रहा भी नहीं है खिलौनों के खेल, अब सबको मोबाइल से ज़्यादा वो होता है, मोबाइल फ़ोन से ज़्यादा आकर्षण होता है। भाषा की बात, मिठाई वाला बोलने वाली चूड़ियाँ, ऊपर वाला का प्रयोग है। अब बताइए ऊपर किसका प्रयोग है? वाला का। वाला से पहले आने वाले शब्द संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में से क्या है? ऊपर लिखे वाक्यांशों में से उनका प्रयोग, उनका क्या प्रयोग है? देखो ऊपर वाला पहला शब्द क्या है? मिठाई वाला। तो वाला से पहले आने वाला शब्द संज्ञा, सर्वनाम क्या है आपको बताना है। वाला से पहले आने वाले शब्द जैसे कि मिठाई क्या है, ये क्या है? संज्ञा है। और ये शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में है। किसके बारे में है? व्यक्ति या फिर वस्तु के बारे में। बोलने वाली, बोलने वाली गुड़िया, तो ये किसके है? गुड़िया एक संज्ञा है, ठीक है। अब प्रश्न दो क्या है? अच्छा मुझे ज़्यादा वक्त नहीं, जल्दी से दो दो ठो निकाल दो। उपयुक्त वाक्य में ठो के प्रयोग की ओर ध्यान दीजिए। पूर्वी उत्तर प्रदेश में बिहार की भाषा में इस शब्द का प्रयोग संख्यावाची शब्द के साथ होता है, जैसे भोजपुरी में एक ठो लइका, चार ठे आलू, तीन ठे बटुली। ऐसे शब्दों का प्रयोग भारत की कई अन्य भाषाओं बोलियों में भी होता है। कक्षा में पता कीजिए कि किस किस भाषा में बोली ऐसी है, पर सामूहिक बातचीत कीजिए। तो आपको जैसे उत्तर प्रदेश में संख्यावाचक शब्द को ठो ठो में छो से उसका उच्चारण करते हैं, ठीक है? तो उसी प्रकार आपको ये पता करना है कि ऐसी कौन सी और भी अन्य बोलियाँ जिसमें संख्यावाचक संज्ञा में उसका अलग प्रयोग किया, अलग उच्चारण किया जाता है शब्दों का। वे भी जान पड़ता है पार्क में खेलने निकल गए हैं। क्या भाई किस तरह देते हो मुरली? दादी चुन्नू मुन्नू के लिए लेनी है, जरा कमरे में चलकर ठहरो। भाषा के प्रयोग आजकल पढ़ने सुनने में नहीं आते, आप ये बातें कैसे कहेंगे? तो कैसे आप आप इन्हीं बातों को कैसे बोलेंगे? तो ये आपका आपका अलग ढंग होगा बोलने का किसी भी बात को, तो वो आपको अपने ढंग में बताना है कुछ करने को। अब क्या है ये फेरी वालों की दिनचर्या कैसी होती होगी, उनका घर परिवार कहाँ होगा, उनकी ज़िंदगी में किस प्रकार की समस्या उतार चढ़ाव होते होंगे, यह जानने के लिए तीन तीन के समूह में छात्र छात्राएं कुछ प्रश्न तैयार करें और फिर फेरी वालों से बातचीत करें और प्रत्येक समूह अलग अलग व्यवसाय से जुड़े फेरी वाले से बात करके इसके बारे में जानकारी प्राप्त करिए, ठीक है। इस कहानी को पढ़कर आपको यह अनुभूति हुई कि दूसरों को प्यार और खुशी देने से अपने मन का दुख कम हो जाता है। समूह में बातचीत कीजिए। देखिए, हमेशा पैसे से ही सुख नहीं खरीदा जाता, किसी के सुख दुख बांटने से कभी हमारा मन हल्का होता है और हमें ये भी होता है कि हम इस दुनिया में दुखी नहीं हैं, ठीक है। तो दुनिया में हम सिर्फ आप या हम दुखी नहीं हैं, सब दुखी हैं। अब अब जैसे ये महामारी आई है कोरोना, तो इस संकट में चाहे कोई कितने पैसे वाला हो, पैसे से कोई किसी की जान नहीं खरीद सकता, जान नहीं बचा सकता। हाँ, ये हो सकता है कि उन्हें जैसे कि हॉस्पिटल्स में हो रहा है कि बेड प्रोवाइड नहीं हो रहे तो बेड ले सकते हैं, पर क्या पैसे वाले प्रतिष्ठित लोग मर नहीं रहे, मर रहे हैं। तो यही बात है कि आपको
सिर्फ पैसे से धनी नहीं होना, अपने मन से भी धनी होना चाहिए, ठीक है। अपनी कल्पना की मदद से मिठाई वाले का चित्र शब्दों के माध्यम से बनाइए। तो आपको कल्पना करनी है मिठाई वाले की और उसका चित्र बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पाठ ख़त्म होता है, ठीक है। धन्यवाद। आशा करती हूँ कि आपको पाठ समझ में आया होगा। तो चलिए बाय।